हेलो दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टीवी के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। यानिकी 183 रुपए और 45 पैसे घटा है। स्टॉक का 52 वीक हाई 3898 रुपए है और 52 लो 1017 रुपए और 45 पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में 3152 रुपए के आसपास रेजिस्टन्स पेस करने के बाद डाउनसाइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउनसाइड लेवल्स निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला सपोर्ट 2730 रुपए और 35 पैसे। इसका दुसरा सपोर्ट 2507 रुपए और 5 पैसे और इसका तीसरा सपोर्ट 2286 रुपए और 90 पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउनसाइड मूव कंटेनियू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लेवल्स को भी टाच करते हुए नजर आ सकता है। और अगर यह स्टॉक इस लेवल से उपर की तरफ जाता है तो इसका पहला रिजिस्टंस होगा 3020 रुपए और 95 पैसे। इसका दुसरा रिजिस्टंस होगा 3152 रुपए और 5 पैसे। और इसका तीसरा रिजिस्टंस होगा 3382 रुपए और 20 पैसे। अगर यह stock यहां से upside move करता है, तो आने वाले समय में यह stock इन levels को भी touch करते हुए नजर आ सकता है. Daily time frame के हिसाब से यह stock bearish नजर आ रहा है, और weekly time frame के हिसाब से भी यह stock bearish ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह stock और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है. इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए तो इस हफते का हमारा दुसरा स्टॉक महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड है ये स्टॉक शुक्रवार 22 दिसंबर 2023 को 1634 रुपए और 25 पैसे पर बंद हुआ है जो पिछले हफ़ते के तुलना में 5.26% यानिकी 90 रुपए और 70 पैसे घटा है स्टॉक का 52 वीक हाई 1749 रुपए और 60 पैसे है और 52 वीक लो 1123 रुपए और 40 पैसे है स्टॉक ने हाल के दिनों में 1740 रुपए के आसपास रेजिस्टन्स पेस करने के बाद डाउनसाइड मूव दिखाना शुरू किया था अब जो इसका डाउनसाइड लेवल्स निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला सपोर्ट 1623 रुपए और 45 पैसे इसका दुसरा सपोर्ट 1536 रुपए और 85 पैसे और इसका तीसरा सपोर्ट 1452 रुपए और 40 पैसे अगर यह स्टॉक अपना डाउनसाइड मूव कंटेनियू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लेवल्स को भी टाच करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह स्टॉक इस लेवल से उपर की तरफ जाता है तो इसका पहला रिजिस्टन्स होगा 1667 रुपए और 90 पैसे इसका दुसरा रिजिस्टन्स होगा 1707 रुपए और 85 पैसे और इसका तीसरा रिजिस्टन्स होगा 1741 रुपए और 15 पैसे अगर यह stock यहां से आप side move करता है तो आने वाले समय में यह stock इन levels को भी touch करते हुए नजर आ सकता है देली time frame के हिसाब से यह stock bearish नजर आ रहा है और weekly time frame के हिसाब से भी यह stock bearish ही नजर आ रहा है तो आने वाले समय में यह stock और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए तो इस हफते का हमारा तीसरा स्टॉक HDFC Life Insurance Company Limited है ये स्टॉक शुक्रवार 22 दिसंबर 2023 को 649 रुपए और 85 पैसे पर बंध हुआ है जो पिछले हफते के तुलना में 4.94 यानिकी 33 रुपए और 25 पैसे घटा है स्टॉक का 52 बीक हाई 710 रुपए और 60 पैसे है और 52 लो 457 रुपए और 80 पैसे है स्टॉक ने हाल के दिनों में 711 रुपए के आसपास रिजिस्टन्स फेस करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था अब जो इसका डाउन साइड लवल्स निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला सपोर्ट 636 रुपए और 35 पैसे इसका दुसरा सपोर्ट 618 रुपए और इसका तीसरा सपोर्ट 603 रुपए और 25 पैसे अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटेनिव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लेवल्स को भी टाच करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह स्टॉक इस लेवल से उपर की तरफ जाता है तो इसका पहला रिजिस्टंस होगा 673 रुपए इसका दुसरा रिजिस्टंस होगा 694 रुपए और 90 पैसे और इसका तीसरा रिजिस्टंस होगा 711 रुपए और 10 पैसे अगर यह stop यहां से upside move करता है तो आने वाले समय में यह stop इन levels को भी touch करते हुए नजर आ सकता है तो आने वाले समय में यह stop और भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है इसलिए आपको अभी इस top में कोई भी fresh entry plan नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए तो इस हफते का हमारा चौथा स्टॉक UPA Limited है ये स्टॉक शुक्रवार 22 दिसंबर 2023 को 581 रुपए और 65 पैसे पर बंद हुआ है जो पिछले हफते के तुलना में 4.78 परसेंट यानि की 29 रुपए और 20 पैसे घटा है स्टॉक का 52 वीक हाई 780 रुपए है और 52 वीक लो 528 रुपए 15 पैसे है स्टॉक ने हाल के दिनों में 615 रुपए के आसपास रेजिस्टन्स फेस करने के बाद डाउनसाइड मूव दिखाना शुरू किया था अब जो इसका डाउनसाइड लेवल्स निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला सपोर्ट 565 रुपए और 80 पैसे इसका दुसरा सपोर्ट 555 रुपए और 20 पैसे और इसका तीसरा सपोर्ट 529 रुपए और 55 पैसे अगर यह स्टॉक अपना डाउनसाइड मूव कंटेनियू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लेवल्स को भी टाच करते हुए नजर आ सकता है और अगर यह स्टॉक इस लेवल से उपर की तरफ जाता है तो इसका पहला रेजिस्टंस होगा 615 रुपए और 60 पैसे इसका दुसरा रेजिस्टंस होगा 636 रुपए और इसका तीसरा रेजिस्टंस होगा 648 रुपए और 10 पैसे अगर यह stock यहां से आप side move करता है तो आने वाले समय में यह stock इन levels को भी touch करते हुए नजर आ सकता है देली time frame के हिसाब से यह stock bullish होता हुआ नजर आ रहा है और weekly time frame के हिसाब से यह stock bearish नजर आ रहा है तो आने बाले समय में यह स्टॉक किसी भी दिशा में जाते हुए नजर आ सकता है। इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए। तो इस हफते का हमार पांचवा स्टॉक अडानी पोर्ट्स एंड स्पेशल एकोनोमिक जोन्स लिमिकेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 22 दिसंबर 2023 को 1027 रुपए और 50 पैसे पर बंध हुआ है जो पिछले हफते के तुलना में 4.73 यानिकी 51 रुपए और 5 पैसे घटा है। स्टॉक का 52 वीक 395 रुपए और 10 पैसे हैं। स्टॉक ने हाल के दिनों में 1,102 रुपए के आसपास रिजिस्टन्स फेज करने के बाद डाउन साइड मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका डाउन साइड लेवल्स निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला सपोर्ट 990 और 20 पैसे और इसका तीसरा सपोर्ट 851 रुपए और 35 पैसे। अगर यह स्टॉक अपना डाउन साइड मूव कंटेनियू करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन लेवल्स को भी टाच करते हुए नजर आ सकता है। और अगर यह स्टॉक इस लेवल से उपर की तरफ जाता है तो इसका पहला रिजिस्टंस होगा 1049 रुपए और 85 पैसे इसका दुसरा रिजिस्टंस होगा 1083 रुपए और 25 पैसे और इसका तीसरा रिजिस्टंस होगा 1116 रुपए और 65 पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से आप साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स करते हुए नज़र आ सकता है देली टाइम फरेंग के हिसाब से यह बियरिश नज़रा रहा है और weecklir ताइमफने के हिसाब से भी यह बियरिश ही नजरा रहा है तो आने वाले संवय जह स्टॉक और भी नीचे जाते हुए नज़र केम आ इसलिए आपको अभी इस स्टॉक में कोई भी फ्रेश एंट्री प्लान नहीं करना चाहिए और इस स्टॉक में ट्रेंड रिवर्स होने तक का इंतजार करना चाहिए दोस्तों यह वीडियो केबल और केबल एजुकेशनल परपस के लिए है इनमें कोई बाई, सेल या होड की सलहा नहीं है आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तिय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए अलबिदा